फ्रेंड्स, यूपीएससी के एग्ज़ाम में एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि जैन धर्म का एक प्रमुख प्रथा कौन सी है जिसमें व्यक्ति कुछ पर्टिकुलर की प्रैक्टिसेस करता है। वो पर्टिकुलर की प्रैक्टिसेस कौन से मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। लेकिन क्वेश्चंस कुछ इस तरह के से भी आ सकता है कि sallekhana प्रथा या santhara प्रथा किस धर्म की एक अनचाही प्रैक्टिस है, या आप कह सकते हैं चाहे चाही हुई प्रैक्टिस है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके सामने इसी प्रथा को उजागर करने वाला हूं, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण प्रथा भी है और बहुत ही इसमें से महत्वपूर्ण क्वेश्चंस बनकर भी आते हैं। दोस्तों, Gyan Planet चैनल पे आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैन धर्म के अनुसार sallekhana प्रथा या santhara प्रथा एक व्यक्ति को उसके निर्वाण प्राप्ति के लिए एक महत्वपूर्ण साधन है, या आप कह सकते हैं एक सीढ़ी है आपको मोक्ष की प्राप्ति के लिए। मोक्ष अथवा निर्वाण दो धर्मों के अलग-अलग नाम हैं। मोक्ष को हिंदू धर्म या सनातन धर्म में मोक्ष कहते हैं और इसी मोक्ष को जैन धर्म के अनुसार निर्वाणा कहते हैं, और इसी मोक्ष या निर्वाणा को बौद्ध धर्म के अनुसार परिनिर्वाण की श्रेणी में रखा जाता है। लेकिन बात यह है कि हम sallekhana प्रथा के बारे में यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं, तो sallekhana प्रथा क्या होती है? sallekhana, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं, sallekhana का अगर संधि विच्छेद करें तो ये सत प्लस लेखना से मिलकर बनता है, अर्थात सच्चाई का लेखा जोखा। लेकिन सच्चाई के लेखा जोखा से इसमें इसका बिल्कुल भी तात्पर्य नहीं है। इसका केवल और केवल तात्पर्य है कि आपने अपने जीवन भर में जो कुछ भी कार्य किए हैं उन सब का लेखा जोखा आपको अपने भगवान के घर देना पड़ता है, और उसका एक ही उपाय होता है अगर आप इस प्रथा से होकर जाएं। क्या है वो प्रथा? ये प्रथा एक श्रेणी, एक क्रम से होकर गुजरती है, जिसके अंतर्गत जब किसी व्यक्ति को ये पता चल जाता है, जैन धर्म के अनुसार जब किसी व्यक्ति को यह पता चल जाता है कि अब उसका अंतिम समय निकट है, तो वो सबसे पहले एकांतवास की प्राप्ति करता है। आप लोगों ने हिंदू धर्म या सनातन धर्म में भी ये देखा होगा कि कोई भी व्यक्ति तपस्या करने के लिए जंगलों में या हिमालय की गुफाओं में चला जाता है। उसी प्रकार से जैन धर्म ने भी अपने इस प्रक्रिया को यहाँ पर बताया है एकांतवास। एकांतवास ढूंढने के पश्चात वो व्यक्ति काफ़ी दिनों पर वहीं रहना शुरू कर देता है।
और उस एकांतवास में ही वो धीमे धीमे उपवास करना शुरू कर देता है। सबसे पहले वो एकांतवास की प्रैक्टिस करता है और उसको पता है उसका समय निकट है और वो उपवास करना शुरू कर देता है। और जब उपवास करना शुरू कर देगा, वो कुछ खाएगा पिएगा नहीं, उसके अंदर शारीरिक ऊर्जा और मानसिक ऊर्जा की कमी आती जाएगी। और जब ये कमी काफ़ी हद तक बढ़ जाती है तो वहाँ पर उस व्यक्ति को चाहे अनचाहे तौर पर मौन धारण करना ही पड़ता है। मुंह से एक शब्द निकालना भी मरणासन्न स्थिति के करीब ले जाता है। तो व्यक्ति चाहे या अनचाहे तौर पर मौन धारण कर लेता है और उस मौन धारण के पश्चात वो अपने देह त्याग की ओर अग्रसर होता है और वो निर्वाण की प्राप्ति को चला जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर निर्वाण को ही देह त्याग कहा गया है कि व्यक्ति sallekhana प्रथा के अनुसार जब एकांतवास में जाएगा, कब जाएगा? जब उसको ये पता चलता है कि उसके मृत्यु, उसका अंतिम समय निकट है, तो वो खाना पीना छोड़ देता है, मौन व्रत धारण कर लेता है और एकांतवास में चला जाता है। और इसी एकांतवास में वो शनैः शनैः मृत्यु की ओर अग्रसर हो जाता है और निर्वाण की प्राप्ति हो जाती है, अर्थात देह त्याग कर लेता है। दोस्तों, इसी को हम लोग sallekhana प्रथा या santhara प्रथा भी कहते हैं। दोस्तों, आपको जानकर ये हैरानी होगी, santhara प्रथा को जैन धर्म में एक प्रैक्टिस माना जाता है, लेकिन rajasthan हाई कोर्ट ने कुछ लोगों की पिल पर यहाँ पर इस पर रोक लगा दी थी कि santhara प्रथा को आत्महत्या की श्रेणी में माना जाए। आईपीसी 306 और 309 के तहत rajasthan हाई कोर्ट ने इसको आत्महत्या की श्रेणी में रख दिया था। लेकिन जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचता है तो सुप्रीम कोर्ट में जैन धर्म के जो मतानुयायी होते हैं वो इस पर एक पिल दायर करते हैं सुप्रीम कोर्ट में। ये जो याचिका होती है, इस प्रकार की याचिकाओं को सुप्रीम कोर्ट सुनता है और sallekhana या santhara प्रथा को जैन धर्म के लिए जो rajasthan हाई कोर्ट का निर्णय था उसको आत्महत्या में बदलने का, उसको खारिज कर देता है और इस प्रकार से sallekhana प्रथा फिर से जीवित हो उठती है। तो दोस्तों, आप अपने विचार दे सकते हैं, क्या sallekhana प्रथा उन्हीं पुरानी कुरीतियों या प्रथाओं में से एक है? क्या इसका विनाश होना चाहिए या आज भी जैन धर्म के मतानुयायियों को इस चीज़ की छूट मिलनी चाहिए? ओवर टू you. अगर आपको वीडियो पसंद आया आप इसको शेयर कर दीजिए और इसको लाइक कर दीजिए। आपका दिन शुभ हो।